Hello everyone, Sita's recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे केसर पिस्ता कुल्फी। इसके लिए हम लेंगे 2 कप दूध, 1 कप मिल्क पाउडर, 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर, 4 से 5 चम्मच शक्कर। इसे आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। आधा चम्मच elaichi powder, 12 से 15 केसर के धागे, 30 से 35 पिस्ते जिनको हमने काट लिया है। अब एक पैन में दूध व मिल्क पाउडर डालकर लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। अब इसमें केसर डाल देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन दबाएं और नीचे कमेंट करके बताएं कि आप और किस तरह की रेसिपीज देखना पसंद करेंगे। 5 से 7 मिनट पकाने के बाद इसमें शक्कर डाल देंगे। फिर पिस्ते व elaichi powder डाल देंगे। 2 मिनट तक और पकाने के बाद कॉर्नफ्लावर को थोड़े से दूध में घोलकर धीरे धीरे हिलाते हुए मिलाएंगे। लगातार चलाते हुए गाढ़ा होने तक पकाएंगे। अब इस मिक्सचर को रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब आप जिस भी कप या मोल्ड में कुल्फ़ी जमाना चाहते हैं उसमें सबसे पहले कुछ पिस्ते डालकर ऊपर से मिक्सचर को भर दें। अब इनको एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर देंगे ताकि इस पर आइस क्रिस्टल्स ना आए। अब बीच में से एक कट लगाकर आइसक्रीम स्टिक डाल देंगे और फ्रीज़र में 8-10 घंटे के लिए जमाने के लिए रख देंगे।
10 hours later.
10 घंटे के बाद हमने कुल्फ़ी को बाहर निकाल लिया है। अब फॉइल को हटा देंगे। हथेलियों से थोड़ा सा रब करके कुल्फ़ी को बाहर निकाल लेंगे। ऊपर से पिस्ते से गार्निश करेंगे। लीजिए, तैयार है ठंडी ठंडी केसर पिस्ता कुल्फ़ी। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।